अगर आप एक PF खाता धारक हैं और अभी तक आपने अपने PF अकाउंट के साथ में आधार कार्ड लिंक नहीं कराया है और आप अपना PF online लॉगिन कर रहे हैं तो कुछ इस प्रकार का एरर मैसेज वहां पर शो हो रहा है, जिस पर लिखा आ रहा है Aadhaar is not available against UAN, kindly seed Aadhaar through employer. तो यहाँ पर अगर आपने अभी तक अपना आधार कार्ड PF अकाउंट के साथ लिंक नहीं कराया है तो आप अपना PF online लॉगिन नहीं कर सकते हैं।
इस समस्या का।
का समाधान आपने कैसे करना है आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। नमस्कार, मेरा नाम है सुब्राम सिरोहा, आप देख रहे हैं Shubham Technical.
सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस पाने के लिए अब भी हमारे चैनल Shubham Technical को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक कीजिए।
इस वीडियो में आपको दो ऐसे तरीके बताने जा रहा हूं जिसको करने मात्र से आप अपने आधार कार्ड को PF अकाउंट के साथ में आसानी से लिंक करा सकते हैं। सबसे पहले अगर आप किसी कंपनी में अब भी जॉब कर रहे हैं तो अपने एम्प्लॉयर को बोलकर अपने आधार कार्ड को PF अकाउंट के साथ में आप आसानी से लिंक करा सकते हैं। जहां तक दोस्तों अभी तक आपका आधार कार्ड PF अकाउंट के साथ में लिंक नहीं हुआ है तो इसका मतलब आपके आधार कार्ड में कुछ डिटेल गलत हो सकती है या आपके PF अकाउंट में आपकी जो पर्सनल डिटेल है वो यहाँ पर गलत हो सकती है, जैसे आपका नाम, father name, date of birth और आपका जेंडर, ये सभी चीज़ें आपकी गलत होंगी तभी जाकर आपका आधार कार्ड अभी तक PF अकाउंट के साथ में लिंक नहीं हुआ है। इसको कैसे ठीक कराना है, इसके लिए आपने simply joint declaration form fill करना है। कुछ इस प्रकार का joint declaration form आता है, उसको आप फिल करके अपने एम्प्लॉयर के सिग्नेचर और सील कराकर, सील लगवाकर वहाँ पर अपना ये joint declaration form अपने PF ऑफिस में आप जमा कराते हैं तो आपकी ये जो पर्सनल डिटेल है वो ठीक हो जाएंगी। इसके बाद में आसानी से आप अपना आधार कार्ड PF अकाउंट के साथ में लिंक करा सकते हैं। Joint declaration form fill कैसे करना है, इसके लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर एक सेपरेट वीडियो देख सकते हैं जहां पर मैंने बताया है कि joint declaration form कैसे फिल करना है और कैसे उसको अपने PF ऑफिस में सेंड करना है। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों बहुत से ऐसे साथी हैं जिन जो अभी किसी कंपनी में काम नहीं कर रहे, कहीं भी काम नहीं कर रहे, उन्होंने काम लगभग चार साल से छोड़ रखा है या दो साल से छोड़ रखा है, उनके एम्प्लॉयर के साथ में कोई संपर्क नहीं है, इसके कारण वो अपना आधार कार्ड कहाँ से लिंक कराएं। इसके लिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। पहले तो आप अपनी डिटेल ठीक करा लें। अगर आपकी आधार कार्ड में डिटेल अलग है, PF अकाउंट में डिटेल अलग है, उस समय आपने joint declaration form ही फिल करना पड़ेगा, उसके थ्रू ही आप अपनी डिटेल ठीक करा सकते हैं। उसके बाद में ही आप आधार कार्ड लिंक कराना है अपने PF अकाउंट के साथ में। अगर आपका भी अपने एम्प्लॉयर के साथ में कोई संपर्क नहीं है जिससे आप अपना आधार कार्ड PF अकाउंट के साथ लिंक नहीं करा पा रहे हैं, तो इसके लिए आपने ग्रीवेंस पोर्टल पर जाना है, वहां से एक शिकायत रेज करनी है अपने एम्प्लॉयर के खिलाफ में, और आपने अपना Aadhaar card, PAN card, bank account की डिटेल, ये सारी एक पीडीएफ फॉर्म में आपने बना लेनी है। इस वीडियो का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, वहां से जाकर सीख सकते हैं कि कैसे एक ग्रीवेंस पोर्टल पर जाकर आपने शिकायत रेज करनी है। उसके बाद में आपका आधार कार्ड epfo ऑफिस की तरफ से आपके PF अकाउंट के साथ में मात्र पंद्रह से बीस दिनों में लिंक कर दिया जाएगा और आप अपनी PF अकाउंट को ऑनलाइन लॉगिन कर सकते हैं, विड्रॉल कर सकते हैं और जो भी कार्रवाई आप ऑनलाइन करना चाहते हैं PF अकाउंट के साथ में वो आप आसानी से कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।